अब हम देखते हैं कि जैसे ही विश्व युद्ध समाप्त हुआ, एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था जिसे हम संयुक्त राष्ट्र संघ या यूनाइटेड नेशंस कहते हैं, उसकी स्थापना की गई विश्व में शांति लाने के लिए। प्रथम विश्व युद्ध के बाद भी लीग ऑफ नेशंस की स्थापना हुई थी, परंतु वह ज़्यादा दिन नहीं चल पाई और 1945 में लीग ऑफ नेशंस समाप्त करके यूनाइटेड नेशंस की स्थापना कर दी। और विश्व का प्रत्येक इंडिपेंडेंट राष्ट्र या जो स्वतंत्र राष्ट्र था वह लीग ऑफ यूनाइटेड नेशंस का सदस्य बन गया। 1947 में जब भारत स्वतंत्र हुआ तो भारत तथा पाकिस्तान दोनों को ही यूनाइटेड नेशंस की सदस्यता मिली, परंतु भारत ने अपना बोलने का नजरिया हमेशा साफ रखा और हमेशा जो गलती थी उस पर साफ बोलने लगे। इसलिए यूनाइटेड नेशंस में जो अन्य राष्ट्र थे या जो अन्य पावर ब्लॉक्स थे वो दोनों ही हमारे पक्ष में नहीं रहे। जब कश्मीर बिंदु आया तो यूनाइटेड स्टेट्स ने भी पाकिस्तान का साथ दिया और यहां तक कि रशिया यूएसएसआर ने भी पाकिस्तान का ही साथ दिया। यूएसएसआर हमसे प्रसन्न नहीं था क्योंकि हम कभी खुलकर उनके साथ नहीं आए। और साथ ही साथ एक अन्य समस्या जो यूएसएसआर को हमसे थी कि जो भारत में कम्युनिस्ट पार्टी थी, यहाँ अक्सर हमारे पार्लियामेंट में Russia को क्रिटिसाइज किया जाता था कि भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के ऊपर क्रेमलिन का ज्यादा हस्तक्षेप है, तो यह हमारी अंदरूनी नीतियों के विरुद्ध है, इसलिए कम्युनिस्ट पार्टी को तुरंत समाप्त किया जाए। हमने इस समय वो देखा, लेकिन साथ ही साथ हम यह देखें कि विश्व पटल पर स्वतंत्रता के बाद और क्या-क्या बदलाव हुए। हमारा जो मेनलैंड था वो तो स्वतंत्र हो गया, लेकिन पौंडीचेरी तथा चंदनगोर में हमारी फ्रेंच कॉलोनीज थीं। गोवा, दमन दीव और और छोटे-छोटे आइलैंड्स के ऊपर हमारी पोर्चुगीज कॉलोनी थी। ये जो एंग्लो अमेरिकन ब्लॉक था, इसने कहा कि इन कॉलोनीज को हटाने की कोई आवश्यकता नहीं है। एंग्लो अमेरिकन ब्लॉक ने फ्रांस का साथ दिया, साथ-साथ पोर्चुगाल का भी साथ दिया। तो एक तरफ तो हमारी कश्मीर नीति में उन्होंने पाकिस्तान का साथ दिया और हमारी जो ये छोटी-छोटी कॉलोनीज बची हुई थी इनमें उन्होंने फ्रेंच और पोर्चुगल का साथ दिया। इसलिए यह कहना कि वह हमारे बहुत हक में शुरू से थे, यह गलत होगा। लेकिन हमने उनको तो क्रिटिसाइज किया ही, उनकी एग्रेसिव नीतियों को तो क्रिटिसाइज किया, साथ ही साथ हमने कम्युनिस्ट्स की भी एग्रेसिव नीतियाँ जो थी उनको हम लोगों ने क्रिटिसाइज किया। इसी सिलसिले में हम देखते हैं कि कोरिया के मुद्दे पर भी दोनों पावर ब्लॉक्स में कठिनाई हुई, तब हमने खुलकर उनके पक्ष और विपक्ष में बोला। कोरिया थर्टी एथ पैरेलल के ऊपर डिवाइड हो गया था, तो कोरिया की समस्या को लेकर यूनाइटेड स्टेट्स जो था वो संयुक्त राष्ट्र संघ के पास गया और 1947 में United Nations Temporary Commission on Korea, UNTCOK जिसको कहते हैं, उसकी स्थापना की गई और 10 मई 1948 को साउथ कोरिया में चुनाव कराए गए तथा 15 अगस्त 48 को वहाँ से अमरीकी सेना वापस चली गई। 9 सितंबर सैतालीस को किम टू संग नॉर्थ कोरिया के पीएम नियुक्त हुए तथा यूएसएसआर की सेना वहाँ से प्रस्थान कर गई। परंतु अमेरिका ने कुछ सेना उसके बाद भी साउथ कोरिया में छोड़ दी, यह कहकर कि वह साउथ कोरिया की सेना को प्रशिक्षण देगी। भारत ने इसको एक तरह का नियो इंपीरियलिज्म माना और इसका जमकर विरोध किया। इसके साथ ही साथ जापानीज पीस ट्रीटी, जिसके अंतर्गत बहुत से एशिया के द्वीप यूएस ट्रस्टीशिप सिस्टम के अंदर आते थे, उन पर भी हमने अमेरिका का खुलेआम विरोध किया, अमेरिकन इंपीरियलिज्म का। इसी बीच जो कम्युनिस्ट चाइना था उसको सिक्योरिटी काउंसिल में लेने की पैरवी हिंदुस्तान ने की। जब हिंदुस्तान की यह पैरवी यूएसएसआर ने देखी और अमेरिका का विद्रोह के प्रति हमारा खुलेआम नकारात्मक रवैया देखा, तब जाकर यूएसएसआर कुछ नरम पड़ा, या यूँ कहिए कि हम यूएसएसआर की आवश्यकता हो गई कि वह भारत के पक्ष में आए। तो यह नहीं है कि भारत शुरू से अमेरिका के से अलग रहना चाहता था, क्योंकि यदि ऐसा होता तो नेहरू ट्रूमैन की रेजीम में अमेरिका यात्रा पर नहीं जाते। नाइन अक्टूबर 1949 में नेहरू तथा कृष्णा मेनन दोनों अमेरिका गए, वहाँ की और ट्रूमैन, उन्होंने प्रेसिडेंट ट्रूमैन से बात की। लेकिन जो अमेरिकन सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे एचसन, उन्होंने भारत को काफी समझाने बुझाने की कोशिश की कि वह अमेरिका के साथ मिलिट्री पैक्ट में आ जाए और खुलेआम अमेरिका के साथ दोस्ती और इस तरह के समझौते करे जिससे कि अमेरिका जब आवश्यकता हो तब भारत की सहायता कर सके। लेकिन नेहरू ने अपना रवैया साफ कर दिया कि वह पूरी तरह से निष्पक्ष रहेंगे और वह किसी एक के भी पक्ष में नहीं आ सकते। तो एचसन ने स्वयं कहा कि भाई नेहरू बहुत कठिन आदमी है, उनको दबाना किसी भी प्रकार संभव नहीं है। एचसन के बाद जो नए सेक्रेटरी ऑफ स्टेट आए वो थे जॉन फॉस्टर डलेस। अच्छा हाँ, एचसन के समय में एक और बात हुई थी कि भारत को अनाज की आवश्यकता थी, तो एक मिलियन टन गेहूँ का जब प्रश्न आया तो यूएस में इसके ऊपर डिबेट होने लगी कि भारत को दिया जाए कि न दिया जाए, क्योंकि वह हमारी प्रभुसत्ता स्वीकार करने को तैयार नहीं है। तब Russia ने कूद कर अमेरिका के प्रभुत्व को कम करने के लिए Russia ने अपने आप आगे आकर पचास हजार टन गेहूँ जो था वो भारत को भेज दिया, <clears throat> जिससे कि भारत भी कुछ हद तक यूएसएसआर से आप कह दीजिए कि हाँ प्रसन्न हो गया। उसके बाद जब जॉन फॉस्टर डलेस आए सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, तो उन्होंने साफ कह दिया कि ये तटस्थता या गुट निरपेक्षता की जो आप नीति कह रहे हैं यह पूरी तरह से गलत है। आप यह तो हमारे मित्र हैं या हमारे शत्रु हैं, हम आपको तटस्थ नहीं मान सकते और आप खुलकर बोलिए कि आपको क्या चाहिए, आप किसके पक्ष में हैं। तो जब भारत की तरफ से उनको कोई सकारात्मक उत्तर नहीं मिला तो उन्नीस सौ चौवन में उन्होंने पाकिस्तान के साथ डिफेंस पैक्ट कर लिया, क्योंकि डलेस को अपने खेमे में राष्ट्र चाहिए थे और पाकिस्तान को पैसा और हथियार चाहिए थे। इसमें ब्रिटिश पीएम विंस्टन चर्चिल का भी काफी बड़ा हाथ रहा और चर्चिल ये जानते थे कि Russia को संभालने के लिए जिस तरह से वेस्टर्न फ्रंट पर टर्की था, उसी तरह से ईस्टर्न फ्रंट पर भी उनको एक राष्ट्र की आवश्यकता है और पाकिस्तान से ज्यादा स्ट्रैटेजिक इंपॉर्टेंस का कोई राष्ट्र नहीं है जो ईस्टर्न फ्रंट पे रशियन एग्रेसिवनेस को रोक सके। और अफगानिस्तान पर भी रशियन कब्जे को रोकने के लिए पाकिस्तान का स्ट्रॉन्ग या सशक्त होना आवश्यक है। इसलिए जब पाकिस्तान खुलकर अमेरिका के साथ आ गया तो अमेरिका ने बिल्कुल बिना रुके 80 मिलियन डॉलर्स की सालाना मिलिट्री एड पाकिस्तान को देना स्वीकार कर लिया और इसको सेंटो एंड सीटो के मिलिट्री अलायंस में अपना सदस्य बना लिया, जो कि सब रशियन इंपीरियलिज्म या सो, सोवियत संघ के बढ़ते हुए प्रभुत्व के खिलाफ थी। अब 49 में अमेरिका यात्रा के बाद 1955 में नेहरू ने रूस की यात्रा की। जब नेहरू ने रूस की यात्रा की तो ख्रुश्चेव ने बिल्कुल खुले हाथों से नेहरू का स्वागत किया, क्योंकि यह उनकी मजबूरी थी। तो हिंदुस्तान की मजबूरी नहीं थी कि वह Russia के साथ जाएँ, Russia की मजबूरी थी कि वह हिंदुस्तान को अपने साथ रखे या हिंदुस्तान को अमेरिकी खेमे में जाने से रोके। तो ख्रुश्चेव ने खुलेआम नेहरू का स्वागत किया और उसके बाद जब ख्रुश्चेव भारत आए तो भारतीयों ने भी ख्रुश्चेव का उसी प्रकार स्वागत किया। आ, इसी बीच हम दोनों महाशक्तियों की बात तो हमने कर ली, लेकिन साथ साथ जो हमारी गुट निरपेक्ष शक्तियाँ थीं, जो हमें गुट निरपेक्ष आंदोलन का जो हमें नेतृत्व करना था, आइए हम थोड़ी देर उसकी भी बात कर लेते हैं। तो 1947 में तो एशियन कंट्रीज की कॉन्फ्रेंस हमने की थी, 1926 में एफ्रो एशियन कंट्रीज की 27 में ब्रसेल्स कॉन्फ्रेंस में हमने भाग लिया था, लेकिन 1955 में बैंडंग में एक एफ्रो एशियन कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें कि गुट निरपेक्षता को एक फॉर्मल जामा पहनाया गया। यह कॉन्फ्रेंस भारत ने नहीं बुलाई, बल्कि सुकार्नो इंडोनेशिया के जो थे वह इस कॉन्फ्रेंस के होस्ट थे और इसमें जो अन्य भाग लेने वाले मुख्य लोग थे उनमें क्वामा नुक्रुमा थे घाना के, गमाल अब्दुल नासिर थे इजिप्ट के और जोसेफ ब्रोज टीटो थे युगोस्लाविया के। उन्नीस सौ चौवन में नेहरू ने अपने यहाँ एक पंचशील का सिद्धांत बनाया था कि ये हमारा पंचशील का सिद्धांत है जो हम अपने पड़ोसी राज्यों और अपने अंतर्राष्ट्रीय जो हमारा समाज है उसके साथ हम ये पाँच सिद्धांत मानेंगे। तो पंचशील के सिद्धांत में जो पहला सिद्धांत था वो था कोएग्जिस्टेंस या सह अस्तित्व। दूसरा सिद्धांत था respect for territorial and integral sovereignty of others या दूसरों की प्रभुसत्ता का अधिक एवं अधिकार क्षेत्र का आदर करना। तीसरा नॉन एग्रेशन या आक्रामक रुख न अपनाना। चौथा non interference in the internal affairs of others यानी दूसरे राष्ट्रों के आंतरिक मामले में किसी प्रकार का हस्तक्षेप न करना। और पांचवा था रिकॉग्निशन ऑफ़ इक्वालिटी यह सबको समानता का दर्जा देना। गुट निरपेक्ष राष्ट्र में पहले तो ये चार राष्ट्र आए, लेकिन धीरे धीरे हम देखते हैं कि जापान, श्रीलंका और और भी जो एशिया के जो देश थे, वह भी धीरे धीरे इसी गुट निरपेक्ष आंदोलन में और सब नेहरू की बात मानने लगे और नेहरू के साथ आ गए। अब इस गुट निरपेक्ष आंदोलन ने क्या किया और किस प्रकार किया, इसको भी हम धीरे धीरे देखेंगे। 1956 अगस्त स्वेज कनाल, जिसमें एक ब्रिटिश कंपनी काम करती थी, उसको नासिर ने सेंट्रलाइज कर दिया और गवर्नमेंट कंट्रोल के अंदर करके वो नेशनलाइज हो गई। जैसे ही स्वेज कनाल को नेशनलाइज किया, फ्रांस, ब्रिटेन, इजराइल आदि को यह शक होने लगा कि अब यहाँ से हमारी तेल की सप्लाई रुक जाएगी, क्योंकि जब इजिप्ट का मन करेगा तब वह यहाँ का मार्ग बंद कर दिया करेगा। तो इसी भय के कारण ब्रिटेन, फ्रांस और इजराइल की सेनाएँ जो थी वो इजिप्ट के अंदर आ गईं। जैसे ही सेनाएँ वहाँ आई, भारत ने खुलकर इसका विरोध किया और सिक्योरिटी काउंसिल में इसके विरुद्ध वो डिबेट में उतर आए। बाद में खैर अमेरिका ने इसमें हस्तक्षेप किया और सेनाओं, सेनाएँ, तीनों देशों की सेनाएँ वापस चली गईं। वहीं इसी प्रकार का एक और वाकया हुआ, वह था हंगरी में। हंगरी में जो सरकार थी वह कम्युनिस्ट सरकार थी, लेकिन एक पॉपुलर रिवोल्ट हुआ और कम्युनिस्ट सरकार को उखाड़कर फेंक का तख्ता पलट दिया गया। यानी कि सोवियत संघ जिसको सपोर्ट करता था वह सरकार सत्ता में नहीं रही। तो सोवियत संघ के टैंक्स तुरंत बुडापेस्ट की तरफ़ रवाना हो गए और वो वहाँ घुसने लगे। नेहरू को अक्सर जो क्रिटिसाइज किया जाता है वह यह किया जाता है कि स्वेज जब कनाल का प्रश्न आया और इजिप्ट में फोर्सेस का प्रश्न आया तो नेहरू ने खुलकर उसका विरोध किया, परंतु हंगरी में नेहरू चुप रहे।
वास्तव में यह था कि जब यूनाइटेड नेशंस में बहस चल रही थी, तब कृष्णा मेनन ने इस बहस में हिस्सा नहीं लिया, क्योंकि उनका यह कहना था कि तब तक उनके पास सारी जानकारी नहीं थी। और नेहरू के एक बायोग्राफर हैं एस गोपाल, सर्वपल्ली गोपाल, उन्होंने कुछ चिट्ठियाँ भी बाद में दिखाई कि जो नेहरू ने स्वयं रशियन प्रीमियर को लिखी थी और हंगरी के अंदर रशियन फोर्सेस के आने का उन्होंने विरोध किया था। तो यह कहना पूरी तरह से सही नहीं है कि Russia के साथ भारत ने कुछ सॉफ्ट रवैया अपनाया या उतने आक्रामक नहीं रहे जितने कि अमेरिका के साथ थे। नेहरू का व्यवहार हमेशा दोनों पावर ब्लॉक्स के साथ समान रहा और उन्होंने जो किया वह यही किया कि जहाँ पर भी अन्याय है हम उसका विरोध करेंगे और उसके लिए उन्होंने अपनी आवाज को कभी दबने नहीं दिया और वो खुलकर अंतर्राष्ट्रीय मामलों पर अपनी टिप्पणी देते रहे और खुलकर बोलते रहे। अब हम कुछ ये भी कह दें, बात करना चाहते हैं कि हमारे साथ ही साथ जो हमारा दूसरा भाई था पाकिस्तान, उसने क्या किया? तो एक पाकिस्तान के एक जर्नलिस्ट हैं नज़म सेठी। नज़म सेठी बात करते हैं पाकिस्तान द्वारा किए गए टेन ब्लंडर्स की, और उसमें सबसे पहला ब्लंडर वो यही कहते हैं कि जहाँ एक तरफ भारत स्वतंत्र रहा और नेहरू ने तटस्थता की नीति अपनाई और गुट निरपेक्षता की बात की, वहाँ पाकिस्तान पूरी की पूरी तरह से अमेरिका पर निर्भर हो गया और वह अमरीकी हथियार, अमरीकी पैसे के ऊपर उसकी निर्भरता इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि वहाँ केवल दो शक्तियाँ पनप पाईं, या तो फौज या अफसरशाही। और फौज और अफसरशाही दोनों जनता से बहुत दूर हो गई और हम जनता की आवाज़ को नहीं पहचान पाए। आ, इसी के रहते पाकिस्तान के अंदर आर्मी राज्य हुआ और एक के बाद एक कूज हुए, मतलब सत्ता पलट, एक जनरल आया उसने दूसरे की सत्ता पलट दी, दूसरा आया उसने तीसरे की सत्ता पलट दी, यहाँ तक कि हमारे जो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री किसी को असैसिनेट किया जा रहा है, किसी को फांसी पर लटकाया जा रहा है। यह सब गड़बड़ियाँ इसीलिए हुई क्योंकि पाकिस्तान पूरी तरह से अमेरिका पर निर्भर हो गया और अमेरिका को भी सूट करता था कि वह वहाँ अगर इलेक्शंस हो जाते, पार्लियामेंट हो जा होती तो वह सीधे बात करना अमेरिका के लिए मुश्किल होता, लेकिन क्योंकि फौज की तानाशाही थी इसलिए वह सिंगल विंडो उनको डील करना पड़ता था और वो बड़े आसानी से पैसा देते जाते थे और पाकिस्तान उनकी भाषा बोलता जाता था।
तो हम आज अपनी बात को केवल इन अंतर्राष्ट्रीय नीतियों तक ही सीमित रखेंगे और अगली बार हम चर्चा करेंगे भारत के फॉरेन रिलेशंस की, कि उन्होंने अपने अन्य जो राज्य थे उनके साथ कैसा व्यवहार रखा। नेहरू स्वयं बहुत ज़्यादा इच्छुक थे कि विश्व के में भारत की छवि कैसे बने और किस तरह से रिलेशंस रखे जाएं। इसलिए जो इंडियन फॉरेन सर्विस है, आईएफएस, इसका उन्होंने खुद कहकर आईसीएस से इसको बाहर निकालकर अलग सर्विस के रूप में स्थापित कराया और यह स्वयं अपने निरीक्षण के अंदर ही इन्होंने इस सर्विस को बढ़ाने का प्रयत्न किया, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे हमारे जो विदेश जाने वाले अधिकारी हैं वह भारत की एक अच्छी साफ सुथरी और एक सभ्य छवि दुनिया के सामने प्रस्तुत कर सकें। धन्यवाद।